अब आम लोग पढ़ेंगे कि what is the meaning of stock and what is the meaning of flow stock or flow होता क्या है तो first of all we know about stock, stock क्या होता है stock quantity measure at a particular point of time stock का मतलब यह होता है कि जब एक किसी भी particular point of time पे किसी भी चीज़ को measure करते हैं तो concept क्या राता है stock का concept है और flow का concept क्या है flow का concept है कि जब किसी भी time पर किसी भी समय पर मतलब किसी तरह कोना चाहिए over a specific period of time पर जब किसी भी चीज को measure किया जाता है तो उसे हम लोग क्या बोलते है जब एक particular point of time पर मेजर हो तो वो है stock और जब एक over a specific period of time पर measure हो तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे flow फिर से बढ़ करना particular point of time stock specific period of time flow अगर यह clear नहीं हो रहा है definition and meaning से तो एक example हम देते हैं जैसे की देली और कोलकता माल लेते हैं देली से कोलकता जाने टोटल डेली से कोलकता का total distance जो है वो है 1500 km तो यह क्या है this is the concept of stock यानि distance from Delhi to Kolkata is 1500 km this is the example of stock तो हमने अभी क्या पढ़ा है stock के definitions में कि it is a measure at a particular point of time यानि एक particular point of time में जब हमने देली और कोलकता का distance को measure किया तो 1500 km है student यह गौर करना है कि देली से कोलकता का distance change हो सकता है नहीं हो सकता है क्या आप कोलकता से देली आएंगे तो क्या यह 15 km अधिक होगा यह कम होगा नहीं होगा यानि यह distance fix रहेगा यानि एक particular point of time में किसी भी चीज़ को जब हम measure करते हैं तो वह क्या होता है stock होता है stock में changes नहीं होता है यह सबसे keywords हो गया दूसरा example यहां पर दिया हुआ running a car from Delhi to Kolkata अगर हम Delhi से Kolkata अगर जा रहे हैं by road कार से अपनी कार से अगर हम सफर कर रहे हैं Delhi से start हुए कार से जाना और कहां तक जा रहे हैं Kolkata तक तो जब कार यहां से चलेगी Delhi से Kolkata तक तो उसका speed 50 km पर आवर भी हो सकता है 100 km भी हो सकता है 150 km पर आवर भी यहनि एक कार का जो speed होगा Delhi से Kolkata जाने का दर्मियान वो fluctuate करेगा यहनि उसका किलोमेटर अप डाउन जा सकता है यह कौन सा concept होगे flow यहनि कार रॉनिंग एकार फ्र म डली टो कोलकता इस दब्शक्रण फ्लो और दिस्टेंश कर दली टो कोलकता इस दब्शक्रण फॉइंस एक और एक्चापल हम देते हैं सपोज यह बैंक है इस टेड़ स्टेड बैंक ओफ इंडिया है माल ले थेकि स्प का यह इस बैंक में आपक में टोटल 10,000 रुपीस है बैलेंस आप बैंक में गए और देखे कि आपके बैंक में टोटल 10,000 रुपीस डीपोसीत हैं तो हम क्या कर रहे है सिकास कैसे उच्छान सूπह है एक दो 2020 यह है यह मेरा है particular point of time इस particular point of time पर हमने bank में जाकर दिखा कि मेरा bank balance कितना 10,000 यह 10,000 इस date में change नहीं हो रहा है change कब होगा जब हम bank बहुर पैसा जमा करेंगे तो यह amount increase कर जाएगा bank से withdraw करेंगे तो decrease कर देगा हमने increase decrease की बात नहीं कर रहा हम इस date में कितना मेरा bank बैलन्स है यह हम देखेंगे किस तरह का concept होगा अगर उसी बैंक में हमने 2000 और ले जाकर जमा कर दिया 2000 और बैंक में ले जाकर जोड़ दिया तो यह balance कितना हो जागा 12,000 या इस बैंक से 3,000 रुपे निकाल लिए तो 10,000 में 3,000 लेस कर लेंगा तो यहां पर क्या हो रहा मेरा bank का balance fluctuate कर रहा तो इस इस दा concept of flow यानि bank से पैसा हम जमा करें या निकाल रहा है तो flow का concept है और एक particular point of time पैसा हम कितना balance है मेरा वह जानने की कोशिज करने तो मेरा stock का concept है clear हो गया एक और example देते है यह पानी के टंकी है यह पानी का टंकी जो है 50 लिटर का है इसमें एक बार में 50 लिटर पानी आएगा इस पानी का टंकी में जो 50 लिटर पानी है यह पानी का टंकी में जो 50 लिटर पानी है ये क्या है ये ब् Meter क्या है क्या ये change हो सकता है क्या ये 50 लिटर से excess हो सकता है नहीं होसकता तो एक पाणी पॉइंट अफ टाइम पर हम देखेंगे कि इस टंकी में वाटर कितने है 50 लिटर से हां इस टंकी में जो पानी इंजेक्ट हो रहा है यानि पानी जो बहार से आकर इस टंकी को फिल कर रहा है और यह पानी जो यहां से आउट फ्लो हो रहा है यह जो इंजेक्ट हो रहा है यह का concept है क्योंकि यह fluctuate कर रहा इसके होने से टंकी का जो पानी जो fixed है उसमें changes आएगा यह concept क्या हो गया फ्लो का हो गया और यह क्या हो गया स्टॉक का concept हो गया क्लेर स्टूडेंट नेक्स्ट अभी हम नीचे कुछ इसके अधार पर आप यह बताऊगे कि आप स्टॉक कौन सा यहां एक्जामपल जो है स्टॉक है concept और कौन सा फ्लो है पहला investment दूसरा monetary expenditure तीसरा है 100 रुपीज नोट 100 रुपे का नोट क्या है वह स्टॉक है कि फ्लो है कंजम्शन और सुगर हम डेली जो सुगर कंजूम करते हैं चीनी खाते हैं वह क्या है स्टॉक है किफ्लो है सर्विस तुमारे ट्यूशन टीचर जो तुमको सर्विस देते हैं पढ़ाते हैं तुमको वह स्टॉक है कि फ्लो है फोड़क्शन और सिमेंट के फक्री में सिमेंट प्रड़क्शन हो रहा है 16ミ 25 ये कुछ ऐसे इग्सांपल दीएय siete और प्रेमियर करने के लिए प्रसकते कि Κॉन सा एग्सांपल स्टॉक का है आगाँ सा फ्लो का है तो स्टूडेंट बहुत इंट्रेस्टिंग टापिक था बहुत सॉट टापिक था है इस अच्छे से वीडियो को फिर से रिवाइन करके देखिएगा और कोई हो तो आप पूछ सकते हैं नीचे का जो भी हमने एक्जाम्पल्स दिये हुए आपसे कोशन किया हुए वीडियो देखने के बाद रिप्लाइ जरू कर जियेगा थैंक यू वेरी मुच